हेलो दोस्तों, यहाँ पे देखिए मैं Geography एंड Economics का जो क्वेश्चन पूछा गया है B.Ed 2nd year का, मगध यूनिवर्सिटी का B.Ed 2nd year का मेथड पेपर जो होता है सेवन बी, उसको मैं डिस्कस करवा रहा हूँ। तो देख लीजिए दोस्तों क्या क्या पूछे गए हैं क्वेश्चन। दोस्तों मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में पढ़ूंगा, आप अपने अनुसार सुविधा अनुसार देख सकते हैं। पहला नंबर क्वेश्चन है describe the nature and scope of economics, अर्थशास्त्र की प्रकृति एवं क्षेत्र का वर्णन कीजिए। दूसरा नंबर है discuss the different aim and objective of teaching economic of standard language sorry level, मतलब माध्यमिक स्तर पर अर्थशास्त्र शिक्षण के उद्देश्य एवं प्राप्य मतलब कि उद्देश्य की विवेचना करना है, ठीक है। तीसरा नंबर है what are the various method of economics teaching, explain any two of them with examples, मतलब अर्थशास्त्र शिक्षण की प्रमुख विधियां कौन-कौन सी हैं, किन्हीं दो विधियों का उदाहरण द्वारा स्पष्ट कीजिए, ठीक है। चौथा नंबर क्वेश्चन है what are the uses of audio visual aid in the teaching of geography and precaution should be taken into account while making their uses. कहने का मतलब है कि दृश्य श्रव्य सामग्री के भूगोल शिक्षण में क्या उपयोग है, इनका प्रयोग करते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। पांचवा नंबर है, पांचवा नंबर देख लीजिए, draw lesson plan for teaching any topic of geography in secondary level school, मतलब माध्यमिक विद्यालय में भूगोल के किसी प्रकलन को पढ़ाने के लिए एक पाठ्य योजना तैयार करें। छठा नंबर क्वेश्चन है describe the quality describe the qualities of a good teacher of economic, मतलब अर्थशास्त्र के एक अच्छे शिक्षक के गुणों का वर्णन करना है, ठीक है। सातवां नंबर क्वेश्चन है what do you mean by evaluation, construct ten objective questions for the purpose of evaluation, मतलब मूल्यांकन से आप क्या समझते हैं, अर्थशास्त्र में मूल्यांकन हेतु दस वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का निर्माण करना है, ठीक है दोस्तों। आठवां नंबर क्वेश्चन है discuss the principle to be followed in making syllabus in geography for secondary education, मतलब माध्यमिक विद्यालयों के लिए भूगोल का पाठ्यक्रम बनाने में किन किन सिद्धांतों का पालन करना करना चाहिए, पालन होना चाहिए, वर्णन करना है इसको, ठीक है। नौवां नंबर क्वेश्चन है what is what in your opinion in is the best method of technique sorry teaching. नौवां नंबर क्वेश्चन है what in your opinion in the best method of teaching economics in lower classes and why, निम्न वर्गों में अर्थशास्त्र पढ़ाने की आपके विचार से कौन सी सर्वोत्तम विधि है, ठीक है। दसवां नंबर क्वेश्चन है write short note on any two of the following, मतलब निम्न में से किन्हीं दो प्रश्नों पर संक्षिप्त टिप्पणियां लिखना है। पहला नंबर है फंक्शन ऑफ मनी, मतलब मुद्रा के कार्य।
बी नंबर है book as supplementary material for teaching of geography, मतलब भूगोल शिक्षण में पुस्तक एक अनुपूरक सामग्री के रूप में। सी नंबर है प्रोजेक्ट मेथड, मतलब कि प्रयोजन विधि। डी में है इवेल्युएशन एंड टीचिंग प्रोसेस, मूल्यांकन एवं शिक्षण प्रक्रिया। तो दोस्तों ये थी हम लोग का आज Geography एंड Economics का जो मेथड पेपर है उसका, ठीक है दोस्तों।